रात में एक चोर घर में घुसा, कमरे का दर्वाजा खोला तो बरामदे पर एक बूली और अच्सो रही थी। खटपट से उसकी आँख खुल गई, चोर ने घबरा कर देखा तो वह लेटे लेटे बोली, बेटा, तुम देखने से किसी अच्छे घर के लगते हो, लगता है किसी परेशानी से मजबूर होकर इस रास्ते पर लग गए हो, चलो, कोई बात नहीं, अलमारी के तीसरे बकसे मे एक तिजोरी है, इसमें का सारा माल तुम चुपचाप ले जाना, मगर पहले मेरे पास आकर बैठो, मैंने अभी अभी एक खुआप देखा है, वह सुनकर जरा मुझे इसका मतलब तो बता दो, चोर उस बुली औरत की रहमदिली से बड़ा अभिभूत हुआ और चुपचा गया और मेरी आँख खुल गई, जरा बताओ तो इसका क्या मतलब हुआ, चोर सोच में पढ़ गया, इतने में बराबर वाले कमरे से बुलिया का नौजवान बेटा, पंकज अपना नाम जोर जोर से सुनकर उड़ गया, और अंदर आकर चोर की जमकर धुनाई कर दी, बुल बुल गया, बुल गया हुआ कोरा, दोर से खजाय, भल, वाले की जमकर उल्गा, जरा धुल में खुल पावन जो Hopl.